जिसके साथ आप पूरी जिन्दकी बिताने वाले थे अगर उसने आपको धोका दिया तो उस रिलेशन्शिप का और आगे वाली रिलेशन्शिप का मीनिंग क्या रहता है हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी अरडॉर ये 2002 की एक कोरियन इसी कंसिप पर बेस्ट मूवी है ये मूवी हमें पताती है कि आप कोई भी गलत काम करें हो इसे किसी भी रिजन की वज़े से जस्टिफाय नहीं कर सकते है वीडियो स्टार्ट करने से बहले मैं आप सबसे रिक्फेस करना चाहता हूँ अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजएगा कमेंट भी कर दीजए जिसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है अभी ना किसी देरी के एक्स्प्लेशन को स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ड रोने पर हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम है यूजिन ये अपनी बेटी के साथ सूपर मार्केट में हमें दिखाई जाती है ये हम से एती है कि मेरी लाइफ बहुत ही परफेक्ट थी उसका लव मेरेश्ता अपने सिनेर से ही उसने शादी की थी वो आजकल अपने लाइफ से खुश थी और उसे लग रहा था कि ऐसा ही हमेशा चलता रहेगा उस रात भी उसी यही लगा था अचानक से उनके डोर पर नौक आये और एक लड़की वहा थी यह उसके हस्बंड की कलीक थी वो एक अलग कंटरे में जाने वाली थी तो लास्ट टाइम यूजीन के हस्बंड से मिलने के लिए आई हुई थी वो उसे डारेकली पूछते हैं कि तुम आई क्यों नहीं उस लड़की ने यूजीन को एक्स्प्रेंट करने के लिए कहा कि आपके हस्बंड ने मुझे बहुत हेल्प की है जाने से पहले मैं उसे मिलना जाती थी वो बहुत ही जादा ड्रंक हो चुकी थी और यही पर यूजीन की हस्बंड के साथ इंटिमेट होना चाती थी उसके बातों से यूजीन को पता चल गया कि उसके हस्बंड और इस लड़की में अफ़ेर चल रहा था गुसा होकर उसे निकल जाने के लिए कहती है और अपने हस्बंड पर भी गुसा थी तो अलग रूम में चली गए इस लड़की को यूजीन का हस्बंड घर से बाहर निकलने की कोशिश करता है वह इस लड़की डारेकल यूजीन के पास आ गए कहती है तुम्हें क्या पता हमारी डिलेशनशिप के बारे में मैं उससे प्रेगनन भी थी मैं उसकी पूरी दुनिया हूँ तो हम दोनों के बीच में नहीं आ सकते तुम उसकी वाइफ हो तुमारा उस पर जितना हग है उतना ही मेरा भी है इन दोनों में फिर जगड़ा हो गया और उस लड़की ने एक चीद जोर से यूजिन के सर पर मारे इस इंसिडन्ट के बाद डारेक्ली 6 मन गुजर चुके है तो देखते हैं कि यूजिन अपनी बेटी को स्कूल में छोड़ने के लिए आई हुई थी ये टाउन नया नया है यूजिन के सर पर बड़ी चोट आई थी और उसी वज़े से अभी भी उसे पेन होता है फरसली यूजिन और उसका हजबन स्योल में यानि की सिट्टी में रहा करते थे पर अब डारेक्ली एक टाउन में आ चुके है सर पर चोट लगने की वज़े से यूजिन की तवियत अब ठीक नहीं रहती दिन बर उसे स्लिपिनेस रहता है अपने मैरेज को बचाने के लिए उसका हजबन ने स्योल को जॉब छोड़ दिया है अब वो इस चोटे से टाउन में आकर एक चोटा सा शौप चलाता है यूजिन अभे भी उस पर बहुत जादा गुस्सा है तो उससे जादा कुछ बात नहीं करते हैं जिस टाउन में होए यह बहुत ही बोरिंग टाउन है करने के लिए कुछ में नहीं यूजिन को ट्राइव पर जाना अच्छा लगता है उसका हाजबन स्मोकिंग छोड़ने का ट्राइव कर रहा था तो इसे एडिक्शन को दूर करने के लिए उसके बास मेडिटेशन की सीडी से किरा थी यह सब यूजिन जाकर फेक आती है ट्राइव करते हुए एक हिल पर रेस्टॉप था जहाँ पर रूकी हुई थी रेस्टॉप लेड़ी ज़रा वीर्ड लगती है घर आते वक यूजिन की गाड़ी बन पड़ गए आसपास एक घर था जहाँ वो गई यहाँ सब कुछ अबैंडन पड़ा हुआ था यहाँ पर एक कपल की फोटो फ्रेम थी यह इंडिकेट करता है कि उनकी फैमिली भी बरबाद हो चुकी थी यूजिन की गाड़ी रस्ते पर ही थी तो उसे हॉंकिंग की आवाज आती है फोंकिंग करने वाला यह हमारा और एक मेंन कैरेक्टर है इसका नाम है इंगू यूजिन उसे कहती है कि गाड़ी अचाना से बन पड़ गए तो इंगू ने इस गाड़ी को देखा उसे पता चला कि गाड़ी में पेट्रोली खतम हो चुका है वो फिर यूजिन को पेट्रोल लाने में हнаком करता है इंगू कहता है कि हम दोने नेभर से उसके घर से यूजिन का कर दिखता है यूजिन इस बर कुछ भी बात नहीं करती है उसने इसकी इतनी सारी हिल्प की पर पूरी रास्ते में वो कुछ भी नहीं बोली इंगु कहता है रखता है तुम अपने ही वर्ड में खोई हुई हो इसके बाद यूजीन यहाँ से चली गई नेकसिन में हम देखते है कि यूजीन और उसका हस्पर अपने फ्रेंड्स के साथ लंच कर रहे थे यूजीन और फ्रेंड की वाइफ इन दोनों में कनवासेशन होती है फ्रेंड की वाइफ कहती है तुम हमेशा घर पर ही रहती हो क्या तुम बिमार हो लोग इसके बारे में बात कर रहे थे इस टाउन में बहुत ही जादा गॉसिप चलता है थोड़ा सा भी कुछ हो गया तो सारे टाउन को पता चल जाता है तहां में ये भी बता चला कि इंगु अकेला ही रहता है लोगों ने वर्डर किया था कि एक डॉक्टर जिसकी वाइफ है वो अकेला क्यों रहता है स्कुल से घर आते वक्त यूजिन की बेटी अपने एक फ्रेंड को भी लिफ्ट देने के लिए के लिए यूजिन की बेटी की फ्रेंड ये रेस्थाउस लेडी की ही बेटी है रेस्ट चॉब लेडी को यह पसंद नहीं आता कि उसकी बेटी किसी स्टेंजर के गाड़े में घर पर आई घर आने के बाद यूजिन टिवी के सामने बैठी और बहुत रो रही थी उसका हस्बन जब घर पर आया तो उसे पुछता है यह ऐसा क्या हुआ है वो कहती है कि मैं फिर से नॉर्मल लाइफ नहीं जी सकती है हस्बन ने उस पर चीट किया तो अभी भी उस पर बहुत ही ज़ादा हो गुसा है उसे लगता है कि उसके हस्बन को मर जाना चाहिए था और इससे भी बेटर यह होता कि उसे पता चलने के पहले वो खुद मर जाती हस्बन इस पर नाराज हो गया कहता है यह मैं भी इस मैरेज को बचाने की कुशिश कर रहा हूँ मैं सब को छोड़ चाट कर यहाँ पर एक छोड़ असा शौप चला रहा हूँ और तुम हमेशा कंप्लेंट करती रहती हो एक दिन यूजिन फिर से रेस्टॉप पर आकर वह हैंग आउट कर रही थी वहाँ पर इंगू पहुशता है उसे देखकर कहता है कि वेदर बहुत याच्छा है तुम इतनी उदास की बेटी हो यह लाइफ इंपोर्टन्ट है इस तरह से वेस्ट करने के लिए उसने उसे कॉफी के लिए पूचा येसिन हमारा यही खतम हो जाता है एक दिन यूजिन घर पर काम कर रही थी अचानक से उसका सर बहुत ही जाता दुखने लग गया उसकी जो भी सब मेडिसिन्स थे अब वो खतम हो चुके है उसे पता था कि इंगो एक डॉक्टर है तो उसे मिलने के लिए वो आई इंगो से बोचता है कब से तुम्हें ये पेन हो रहा है इंजो कहती कि मेरा एक्सिडन्ट हो था उसने मेडिसिन का नाम बता दिया कहा कि मुझे सिर्फ इसका प्रेस्क्रिप्शन चाहिए जादा कुछ उसकी चेकप की ज़रूरत नहीं है इंगो भी उसे ये दे देता है वो उसे कहता है तुम्हारा सर दुख रहा है क्योंकि तुम हमेशा सोई रहती हो तुम्हे कुछ ना कुछ तो करना चाहिए यूजिन को जाते जाते उसने रोक लिया कहता है कि चलो हम एक गेम खेलते है समर आने तक चार मन थे तब तक हम कपल की तरह रहेंगे मज़े करेंगे इंटिमेट होंगे मुझे सिर्फ कोई relationship नहीं चाहिए अगर मैंने या तुमने मुझे I love you कहा तो एक गेम हम यही खतम कर देंगे इसके बाद हम एक दुसरे से नहीं मिल सकते है यूजिन पुछती है कि तुम यह सब क्यों करना चाहते हो वो कहता है कि life बहुत change होती रहती है उससे relationship नहीं चाहिए और यूजिन उसे अच्छी लगती है यूजिन ने बुचा तुम प्यार क्यों नहीं कर सकते है इंगू कहता है कि पहले प्यार करना उसके बाद confession फिर शादिय उसके बाद फिर हम intimate होते हैं उसे इतना सारा time waste नहीं करना यूजिन कुचरी बोले भी ना वहाँ से चली कि इंगू कहता है कि तुमारी life boring है मुझे पता है तुम वापस आओगी Nixon में रहते हैं यूजिन की बेटी की friend को वो फिर से घर पर छोट रही थे यानि कि race shop की lady के पास race shop से बहुत सारी आवाजे आ रही थे actual में race shop lady का husband उसे बहुत मार रहा था वो भागते वागते घर से बहार आती है यूजिन ने उसे बहाँ से भागने के लिए अपनी गाड़ी में lift दी race shop lady कहती है कि जब मैं बार में काम करती थी तब ही मेरा husband मुझे मिला था वो मुझे प्यार करता है पर अपनी रिंगिंग के वज़े से हमेज़ा मुझे मारता रहता था वो अलग-अलग town में जाती रहती है उसे भागने की कोशिश करती है पर हर बार उसे धून दिलेता है एक दिन बहुत सारी बारिश हो रही थी इंगू यूजिन के घर के बाहर गाड़ी रोपता है और उसे देख रहा था वो फिर गाड़ी से आगे चला गया यूजिन ने नोटिस किया और वो भी अपनी गाड़ी में उसका पीछा करती है अब यूजिन इंगू की गाड़ी में है उसे पुछती है तुमने जितने वी बार ये गेम खेला है क्या तुमें कभी प्यार नहीं हुआ जिस तरह से इंगू यूजिन को ये गेम खेलने के लिए बोल रहा है उसी तरीके से इंगू को भी एक लेड़ी ने गेम खेलने के लिए बोला था उसी के प्यार में इंगू पढ़ गया था वो फिर उसका पीछा करता था उसने बहुत मार पिट की थी वो गहता है ये तब में बहुत ही घटी आदमी था यूजिन बोचती है ये गेम कोन खेलना चाहेगा इंगू कहता है ये ऐसी उमन जो बरबात होना चाहती है इंगू से एक मॉटल में लेकर आता है और वहाँ पर ये दोनों इंटिमेट हो जाती है इंटिमेट होने के बाद इंगू यूजिन से कहता है तुम बहुत अमेजिंग थी मैं तुम में पूरी तरीके से खो गया था यूजिन को ये बहुत अच्छा लगा वो उसे बोच्ट ये कि तुम्हारे वाइफ को इसके बारे में पता है वो कहता है कि उससे पता है पर जब तक मैं उसके सामने इस सब नहीं करता तब तक उसे कोई भी फरक नहीं पड़ता इसे वज़े से यहाँ इस टाउन में आकर वो अकेला रहता है अब इन दोनों का मिलना स्टार्ट हो गया एक दिन ऐसे ये मिलने वाले थे पर यूजिन के हस्बन ने कहा कि as a family हम बहुत दिनों से कही नहीं गए यूजिन उसे मना नहीं कर पाए उसके साथ चली गए यूजिन और उसका हस्बन जब रेस्टॉप पर रुके तो यहाँ इंगू भी था एक दूसरे को notice करकर इग्णूर करकर अपने अपने रास्ते चले जाते है यूजिन का हस्बन दिन बर उसके साथ था रात में भी घर पर यह है तो इंगू को कॉंटाइन नहीं कर पाए वो फिर कीचन की खिड़के से उतर कर टारीटी इंजियो के घर पर आ जाते है उसने उसे पताया कि वो कैसी आई और इस पर इंगू गुसा हो गया कहता है इस तरीके की डेंजरस चीज़े तुमें नहीं करनी चाहिए वो उसे देखकर खुश नहीं था तो यूजिन को बहुत ही अजिब लगा वो कहती है कि हम दोनों आज मिलनी पाए इसी वज़े से में आई थी इंगू कहता है इसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता यूजिन भी गुसी गुसे में वहाँ से चली गई घर में आते वक यूजिन की हाजबन ने उसे देख लिया तो पूछता है कि कहा गई थी वो कहती कि में वॉक के लिए गई थी वो थ्रेश वेक निकले गई वो जंगल में बहुत ही आगी चली गई थी तो इंगू भी उसके पीछे पीछे आता है यूजिन उसे आई लव यू कहती है इंगू सप्राइस्ट हो गया तो कहती है कि मैं सिर्फ प्रैक्टिस कर रही थी आई लव यू का मतलब है वो कभी भी गेम से एक्जिट हो सकती है इसी को प्रैक्टिस थी इसके बाद ये दोनों यही जंगल में इंटिमेट हो जाते है इंगू को इसके फ्रेंड्स ढूंड रहे थे पर इन्हें कुछ भी फरक नहीं पड़ा यूजिन एक राद अपने हस्बंड के साथ थे और उसे इंगू की याद आ गए वो बहाना बनाती है कि अपने एक फ्रेंड के पास जा रहे है और डारेक्टली इंगू के पास आई इंगू उसे पुछता है तुम यहाँ ऐसे कैसे आ गए वो कहती है मुझे तुमारी बहुत याद आ रही थे वो इस रिलेशनशिप को अब सिरियसली ले रही है इंगू कहता है तुम्हें रिलाइस करना चाहिए यह कुछ भी सिरियस नहीं है नेकसिन में देखते है यूजिन की सिस्टर का मेमोरियल था इसलिए अपनी मदर को मिलने के लिए वो सियोल जाने वाली थी वो इंगू से बोश्चती है अगर तुम चाहो तम दोनों वहां मिल सकते है पुरी रात एक साथ स्पेंट कर सकते है इंगू भी इसके लिए मान जाता है सिस्टर की मेमोरियल पर वो अपनी मदर के पास आई हुई थी उसकी मदर कहती है कि अब हमें मुवान कर लेना चाहिए उसकी सिस्टर के हस्वर ने भी शादी कर ली तो इनका एमेमोरियल करने का कोई भी पॉइंट नहीं है यूजिन की पहली अपनी मदर के साथ उतनी अच्छी रिलेशन्शिप नहीं थी वो साल बर में एक बार मिलते थे अब वो भी नहीं मिलेंगे टाउन में यूजिन और इंगो मिले और एक जगा उपर डिनर करने के लिए आते हैं इंगो यहाँ बहुत ही बोर लग रहा था यूजिन उसे बोच्छती है कि हम वाक करने के लिए जा सकते हैं इंगो ने इसके लिए भी मना कर दिया वो उसे बोच्छती है कि अगर तुम्हें नहीं आना था तो आये ही क्यों वो गुसाओकर कहती है मैं भी गलत कर रही हूँ अगर तुम उसे बोर हो चुके हो तो ऐसे बता दो हमें रिलेशन्शिप एंड कर देंगे इंगो कहता है कि मैं सा कुछ भी नहीं चाहता यूजिन इस रिलेशन्शिप में बहुत इन्वेस्टेड है तो उसे डर लग रहा है ये दोनों अगर इमोशनरी इन्वाल्ड हो गए है तो ये प्रॉल्म हो सकता है इंगो डर रहा है क्योंकि जब भी वो रिलेशन्शिप में था तो उसे कमिट नहीं कर पाया वो डिस्टब था क्योंकि टाउन में सब लोगों को उन दोनों के बारे में पता चल चुका है यूजिन कहती की ठीक है अब हम इस खेल को बन कर देंगे इंगो जब उसे घर छोड़ रहा था तो एक बस वहाँ से गुज़रे और टाउन के सब लोगों ने इन दोनों को एक साथ देख लिया इन दोनों के रिलेशन्शिप की जो भी रुमर्स थे वो कन्फरम होके एक दिन यूजिन के घर पर कुछ वरकरस आया एक्च्वल में यूजिन का हस्बन एक फेश पॉर्ण बनाने वाला था तो यही बनाने के लिए यह सब वरकर आय हुए थे यहाँ आवाज हो रहा था तो यूजिन कहती है मेरी बेटी को लेकर मैं कही बाहर जाती हूँ वरकरस ने कहा कि जल्दी वावबस आ जाना क्योंकि उनका काम खतम हो जाएगा टाउन में यूजिन फिर से इंगू को नोटिस करती है वो से कहती है कि थोड़े टाइम में हम मोटल में मिलते है वो अपनी बेटी को रेश शॉब लेड़ी के पास छोड़ देती है और फिर मोटल आती है इंगू ने अब रियलाइस किया है कि उसे भी यूजिन के साथ रहना है पर वो डर रहा है वो उसे कहता है अगर हम एक साथ रहे तो हम जो मिस्टेक कर रहे थे वो ही मिस्टेक हम बार-बार करेंगे तुम मुझसे जुट कहोगी मैं भी फिर से गेम खेलना स्टार्ट कर दूँगा ये पूरा सही नहीं होगा ये दोनों फिर इंटिमेट हो गए इंटिमेट होने के बाद हो कहता है हम दोनों ने एक married life जी है मैं पता है कि हमारे लिए नहीं है और फिर भी ये दोनों try करने वाले है जब यूजिन मॉटल से वह आपस आई तो बाहरी उसका husband उसका wait कर रहा था जो उसके affair के बारे में पता चल चुका है और वो बहुत ज़ादा गुस्सा है यूजिन कहती है कि मुझे divorce चाहिए वो कहता है कि मैं तुम्हें इस तरह से जाने नहीं दे सकता उसने अपनी पूरी लाइफ यूजिन के लिए दी है तो बहुत यूग कुस्सा था वो उससे बहुत मारता है यूजिन ने realize किया कि जिस तरह से race shop lady का husband उसे हमेशा केट करकर रखना चाहता है उसी तरीके से उसका खुद का भी husband है वो फिर race shop पर आई race shop lady ने अपना shop बेज दिया था तो वहाँ पर यूजिन इंगो को बुलाती है वो उससे कहती है कि मैं आप फिर से घर नहीं जा सकती इंगो उसके पास आता है उसकी मलम बट्टियों एकरा करता है उसने उसे कहा कि हमें लगता है कि अच्छे लोगों को प्यार होता है पर actual में जो प्यार करते वो बहुत ही selfish लोग होते उनके पास कि सब लोगों को hurt करते इसी type की इन दोनों की relationship है यूजिन बहुत रोती है कि अब वो घर फिर से वापस नहीं जा सकती है उसके पास अपनी बेटी का photo भी नहीं है उसे डर लगता है कि शायद अपनी बेटी का face भी भूल जाया है अगली दिन यूजिन और इंगो ने दोनों ने decide किया कि अब ये अलग टॉन में जाकर रहेंगे इनके relationship को एक सही से chance देंगे इंगो ने भी decide किया था कि शायद वो फेल होंगे और फिर भी try करने वाले है गाड़ी से जाते जाते हैं उनका accident हो गया यूजिन कहती है कि मैं hospital में थी जब मुझे होश आया तो मालूम पड़ा कि इंगो की date हो चुकी है इसके बाद वो फिर से घर पर नहीं गई तो independent एक city में रह रही है वो कहती है कि मैं अभी भी अकिली हूँ रात मैं अकिली रोती रहती हूँ पर फिर भी वो अब खुश है वो independent है कोई उसके साथ हो इसी वज़े से वो किसी भी toxic relationship में नहीं रहना चाहती है फ्यूचर में कभी ना कभी उसे खुश मिल ही जाएगी इसके लिए होप भूल है अगर हम इस movie की बात करें तो Eugene का husband भी गलत था और वो भी Eugene का husband उसने अपनी mistakes उदारने की कोशिश की पर वो unfaithful था इसके कुछ भी फरक नहीं पड़ा Eugene depressed और रकेली थी इसी वज़े से वो इंगो के साथ थी जो चीज़ गेम्स गेम्स में स्टार्ट होई थी वो serious बन गई यह अपनी relationship को try करने वाले थे तब ही इंगो का accident हो गया यूजीन के साथ लाइफ में बहुत सारी चीज़े हुए और फिर भी वो future को लेकर optimistic है इसी तरी कैसे movie end हो जाती है ज़र आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दारे मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया है